नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित एक कॉमन प्रश्न लगातार देखने को मिल रहा है, जिसकी बात कल ऑलरेडी हम कर चुके हैं, परंतु एक बार बार क्वेश्चन आ रहा है तो इसलिए हम अलग से आपको बता रहे हैं कि काउंसलिंग में जिनका आज था एक से सत्रह पेज नंबर पर जो भी अभ्यर्थी थे उनका काउंसलिंग वाला जो प्रोसीजर था वो आज आपका जो है वो होना था, और उसको लेकर के जो अभ्यर्थी आपके आज नहीं पहुंच पाए हैं उनको लेकर के पूछा जा रहा है कि क्या उनकी काउंसलिंग आगे होगी। ये देखेंगे तो 20 तारीख को 1 से 17 पेज पर जिनका रिजल्ट था उनकी काउंसलिंग आज थी। तो मैंने आपको ये नोटिफिकेशन पूरा पहले वाला दिखाया था, जिसको विभाग ने क्या किया है, इसकी जो तारीख है उनको बदल करके पीआरटी का अलग से जारी कर दिया। पहले 22, 23, 24 को होना था, अब ये बदल दिया गया, परंतु जो इंस्ट्रक्शन इसके ऊपर लिखे हुए थे उसमें क्लियर इस बात को लिखा गया था कि निम्नांकित समय सारणी के अंदर जो अभ्यर्थी उपस्थित नहीं हो पाएंगे उन्हें काउंसलिंग के लिए आगे भी मौका दिया जाएगा। इस बात को यहाँ पर क्लियर लिखा गया था, ये चीज़ मैंने आपको कल बताई भी थी। परंतु ये बात को भी समझिए कि ये जो नोटिफिकेशन था जिसके लिए इंस्ट्रक्शन ये यहाँ पर जारी हुए थे, इसको तो अब हटा दिया गया है और दोबारा से जो आपका जो शेड्यूल जारी हुआ है उसके लिए इंस्ट्रक्शन नहीं लिखे हैं। तो अगर आप पहले वाले इंस्ट्रक्शन को ही मान करके चले तब तो ये बात सही है, परंतु अगर हम नए सिरे से देखें तो आपको अगर पहुंच पा रहे हैं, देखिए अगर आपके पास एक पॉसिबिलिटी होती किसी चीज़ की कि मान लीजिए 20 तारीख आज अगर आप पहुंच पा रहे हैं, आपकी संभावना है पहुंचने की। सुबह से इंस्टाग्राम पर कई लोगों ने मैसेज किया कि सुबह निकल रहे हैं, कुछ लोग ट्रेन में हैं, उनसे भी बात हुई है, और जैसे ही वह पहुंच जाएंगे वहां क्या सारी अपडेट है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। पर मैं आपको उससे पहले ये भी दिखाता हूँ कि पटना स्थल जो है वहां पर किस प्रकार की भीड़ आपको दिखाई दे रही है। ये पटना का जो सेंटर है काउंसलिंग के लिए, यहाँ की तस्वीर निकल करके आई है और यहाँ पर देख रहे हैं तो जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे अभ्यर्थियों की संख्या जो है वो बढ़ती हुई नजर जो है वो आ रही है। तो अभी बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो मॉर्निंग में निकले हैं वो लगभग दो ढाई बजे पहुंचेंगे, तो दोपहर में और ज़्यादा भीड़ देखने की संभावना बन रही है। तो ये अभी वहाँ का माहौल है, बाकी यहाँ से कोई अपडेट आती है तो मैं आपको बताऊंगा। आगे हम बात करते हैं, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि ये इंस्ट्रक्शन पहले वाले के लिए था, परंतु आपका भी काम हो जाएगा। तो अगर आप कल आज नहीं जा पा रहे हैं तो वहाँ से रिक्वेस्ट कर लीजिएगा कि हमारा दूरी थी, ये सारी चीज़ें, मुझे लगता है मान जाएंगे, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी बात कर रहे थे कि उनकी काउंसलिंग होगी कहाँ, ये चीज़ हम पहले दिखा चुके हैं, फिर से दिखाई दे रहे हैं बार बार जब क्वेश्चन आ रहा है। तो ये सभी जिलों के अनुसार ये उनके काउंसलिंग स्थल हैं और यहाँ पर सभी विषय दे रखे हैं, यानी सभी विषय का मतलब प्राथमिक का भी यही होगा। जैसे पटना का शहीद राजेंद्र सिंह उच्च माध्यमिक विद्यालय गर्दनीबाग पटना में होगा। तो ये पूरी जितने भी अड़तीस जिले हैं उनकी लिस्ट है, पहले भी दिखा चुके हैं, फिर से दिखाई दे रहे हैं, जिन तक बात नहीं पहुंची हो एटलीस्ट पहुंच जाए, सभी लोग जो है वो अपडेट रहें। और यहाँ पर अररिया करके आप देखेंगे और अररिया का ही यहाँ पर कक्षा एक से पाँच, ग्यारह से बारह, नौ से दस सभी इसी में ही होना है। इसी प्रकार अररिया ये भी लिखा हुआ है, किशनगंज, कटिहार, भागलपुर, बांका, मुंगेर, शेखपुरा, लखीसराय, जमुई, खगड़िया, बेगूसराय। एक फॉर्म भी भरने को लेकर के यहाँ पर बात हो रही थी, वो भी हम आपको फॉर्म दिखाते हैं, जिसको हमने टेलीग्राम चैनल पर आपका भेज भी दिया है। ये वाला फॉर्म, ये काउंसलिंग एवं उन्मुखीकरण हेतु आमंत्रण करके फॉर्म है, इसको हमने टेलीग्राम पर भेज दिया था।
नहीं जुड़े हो Balaji Study Adda सर्च करके जुड़ जाइएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर जो ये आप फॉर्म देख पा रहे हैं, इस फॉर्म को आपका जो ऊपर नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें इस बात को मेंशन किया गया था कि ये फॉर्म आपको वहीं पर मिलेगा, परंतु आप खुद से भी प्रिंट आउट निकाल करके भर के ले जा सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो काउंसलिंग और सह ओरिएंटेशन करके जो नोटिस जारी हुआ था, इसमें इस बात का मेंशन जो है वो किया गया है कि काउंसलिंग समय सारणी के तहत की जाएगी और जिस हेतु विभाग ने प्रेस विज्ञप्ति जारी की है इस पत्र के साथ जो है वो संलग्न है और इस विज्ञप्ति में एक अनुलग्नक अनुलग्नक भी दिया गया है जिसमें अभ्यर्थियों को यह पता रहेगा कि आपके किस जिले में किस केंद्र पर जाना है और इस हेतु अभ्यर्थी काउंसलिंग हेतु आते हैं उन्हें एक पत्र दिया जाएगा। ये जो पत्र है ये संभवतः उसी पत्र की बात की जा रही है जिसका प्रारूप देखिए यहाँ पर लिखा है कि साथ में संलग्न है। तो वो जो मैंने आपको फॉर्म भेजा दिखाया वो एक्चुअल में वहां पर दिया जाएगा, जिसको वहीं पर हो सकता हो आपको भरना हो। और वो आपका जो पत्र था एक्चुअल में वो घोषणा पत्र टाइप का था। अगर आप देखेंगे नीचे साइड में जा करके तो वो ये पत्र है और जिसमें आप देखेंगे सबसे नीचे लिखा है घोषणा पत्र, मतलब जो भी सारी चीज़ें आप दिखाते हैं ना, कोई भी डॉक्यूमेंट है, सारी चीज़ें, तो डिक्लेरेशन फॉर्म इसलिए भराया जाता है कि मेरे द्वारा जो भी दी गई जानकारी है वो पूरी तरीके से सत्य है। तो संभवतः ये वहीं पर भरवाया जाएगा। बाकी मैंने इस फॉर्म को भेज दिया है ताकि आप चाहें तो पहले से भी भर सकते हैं, हो सकता है बहुत ज़्यादा लाइन हो, समय भरने में लगे, उसमें आपका थोड़ा बहुत समय वेस्ट हो, तो आप पहले से भी इसको भर के तैयार रख सकते हैं। इसके अलावा जो लोग पूछ रहे थे लगातार कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, तो डॉक्यूमेंट को लेकर के भी हम अलग से बता चुके हैं। यहाँ पर आप ये डॉक्यूमेंट की पूरी लिस्ट देख पाएंगे। ये डॉक्यूमेंट में आप देखेंगे तो काउंसलिंग हेतु उपस्थित होने वाले जो भी अभ्यर्थी हैं उनको ये सारी कागज ले जाने हैं, जिसमें BPSC की जो विद्यालय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र है उसकी एक स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति ये ले जाना है, मूल आधार प्रमाण पत्र उसकी स्व अभिप्रमाणित। अच्छा, कुछ लोग ये स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति को नहीं समझ पाते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसका आप फोटोकॉपी कराएं और उस फोटोकॉपी पर खुद से साइन करें, तो उस खुद से साइन करने पर क्या होता है, वो स्व अभिप्रमाणित हो जाती है। तो वही मूल आधार प्रमाण पत्र जो है, मूल का मतलब क्या होता है, मूल मतलब ओरिजिनल होता है, मतलब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो आपको कैरी करना ही करना है, उसके अलावा फोटोकॉपी ले जानी है और फोटोकॉपी पर आपके होने चाहिए साइन। एक चीज ये भी समझिए, मूल जो आधार प्रमाण पत्र है, ओरिजिनल जो आपके पास कार्ड वगैरह होगा वो तो है, एक आपने अपलोड किया होगा जब वाटर मार्क आपको लगा मिला होगा, तो वो चीज भी ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इन्होंने क्लियर मेंशन किया था कि जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं हम वाटर मार्क वाले ही जो है वो मान्य करेंगे। तो आपको क्या करना है, जो BPSC की ऑफिशियल वेबसाइट है, जितने भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे उन सभी को डाउनलोड कर लेना है, उन पर वाटर मार्क लगा होगा, उनका प्रिंट आउट भी आपको निकाल करके रख लेना है, क्योंकि वही ले जाना ही है आपको।
यहाँ देखेंगे सभी शैक्षणिक और शैक्षणिक प्रमाण पत्रों की मूल प्रति ओरिजिनल भी ले जाना है। बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए गए जो प्रमाण पत्रों की डाउनलोड प्रति है उसको भी ले जाना है, जिसमें आपका वाटर मार्क लगा हो, और साथ ही साथ एक एक स्वाभिप्रमाणित छाया प्रति दोनों की ले जाना है, मतलब वाटर मार्क वाले की भी ले जाना है और ओरिजिनल वाले की भी ले जाना है। इस चीज को यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसी प्रकार आगे भी देखेंगे तो C TET, B TET, S TET उत्तीर्णता प्रमाण पत्र मूल और बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट से जो भी डाउनलोड किया वाटर मार्क वो भी ले जाना है। तो चीजें आपको क्लियर हो रही होंगी। पासपोर्ट साइज की यहाँ पर तीन फोटोग्राफ लिखी है, आप एक्स्ट्रा लेकर के जाइएगा। कई बार आपकी फोटो जो है वो मांग ली जाती है एक्स्ट्रा, तो आपके पास होना चाहिए। बाकी शामिल होने से पूर्व में आयोग में ऑनलाइन ऑफलाइन जमा भी किया गया था, वो भी चीज़ यहाँ पर क्लियर किया गया। बाकी आरक्षण संबंधित आपका कोई है तो उसमें वाटर मार्क आपका लगा हुआ स्वाभिप्रमाणित छाया प्रति, अगर जन्म तिथि में आपने छूट ले रखी तो उसको लेकर के भी, काउंसलिंग हेतु उपस्थित होने वाले नौ से दस, ग्यारह से बारह को लेकर के बात इसलिए यहाँ की जा रही है क्योंकि ये जो सारे जारी हुए थे दिशा निर्देश, ये एक्चुअल में इसी के लिए जारी हुए थे। बाद में पीआरटी का आ गया, पर पीआरटी के लिए इन्होंने इंस्ट्रक्शन नहीं जारी किए, इसलिए यहाँ पर नौ से दस, ग्यारह से बारह लिखा है। बाकी यहाँ पर ओरिएंटेशन को लेकर के भी बात की जा रही थी कि जब आपका ये प्रोसीजर हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, काउंसलिंग वाला प्रोसीजर, उसके बाद इन्होंने एक बात चल रही थी स्टार्टिंग से ही, वो है ट्रेनिंग को लेकर, प्रशिक्षण को लेकर। हालांकि प्रशिक्षण को लेकर पीआरटी की तरफ से अभी तक कोई वो एक जो पहले नोटिफिकेशन जारी होता वही हुआ है, बाकी नहीं जारी हुआ है। बाकी इसमें इस चीज़ को जरूर ध्यान रखिएगा, ये चीज़ उन्होंने क्लियर मेंशन स्टार्टिंग में की थी कि जो भी अपना आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर है उसके साथ ही आपको जो है वो पहुंचना होगा। हो सकता हो आपका जो आधार कार्ड से अंगूठा लगा करके चेक करते हैं ना, आपका बायोमेट्रिक करते हैं, तो उसमें आपका हो सकता है ओटीपी वगैरह आए। तो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी। फिर भी यदि आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।